तो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज शास्त्री द्वितीय खंड की कक्षा ले रहा हूँ और अभी इस कक्षा के अंतर्गत हम रामधारी सिंह दिनकर की चर्चित कविता रश्मि रथी का पाठ वाचन कर रहे हैं। तो उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए प्रस्तुत है यह कविता का अंश। वीर वही जो कि शत्रु पर जब भी खड़ग उठाता है, वीर वही है जो शत्रु पर जब भी खड़ग उठाता है, मानवता के महागुणों की सत्ता भूल न जाता है। सीमित जो रख सके खड़ग को, पास उसी को आने दो। विप्र जाति के सिवा किसी को मत तलवार उठाने दो। जब जब मैं शर चाप उठाकर करतब कुछ दिखलाता हूँ, सुनकर आशीर्वाद देव का धन्य धन्य हो जाता हूँ। जियो जियो आवस तीर तुमने यह कैसा मारा है, दहक उठा वन उधर, इधर फूट निर्झर की धारा है। मैं शंकित था, ब्रह्मा वीरता मेरे साथ मरेगी क्या? परशुराम की याद विप्र की जाति न जुगा धरेगी क्या? पाकर तुम्हें किंतु मैं इस वन में मेरा हृदय हुआ शीतल, तुम अवश्य ढोगे मुझ, उसको मुझमें है जो तेज अनल। जियो जियो ब्राह्मण कुमार, तुम अक्षय कीर्ति कमाओगे, एक बार तुम भी धरती को निक्षत्रिय कर जाओगे। निश्चय तुम ब्राह्मण कुमार हो, कवच और कुंडलधारी, तप कर सकते और माता पिता किसके इतना भारी। किंतु हाय, ब्राह्मण कुमार सुन प्रण कांपने लगते हैं, मन उठता धिक्कार हृदय में भाव ग्लानि के जगते हैं। गुरु का प्रेम किसी को भी क्या ऐसे कभी खला होगा, और शिष्य ने कभी किसी गुरु को इस तरह छला होगा। पर मेरा क्या दोष, हाय मैं और दूसरा क्या करता, पी सारा अपमान द्रोण के मैं कैसे पैरों पड़ता, और पांव पड़ने से भी क्या गूढ़ ज्ञान सिखलाते हुए, एकलव्य सा नहीं अंगूठा क्या मेरा कटवाते हुए। हाय कर्ण तू क्यों जन्मा था, जन्मा तो क्यों वीर हुआ, कवच कुंडल भूषित भी तेरा अधम शरीर हुआ। धस जाए वह देश अतल में गुण की जहां नहीं पहचान, जाति गोत्र के बल से ही आदर पाते हैं जहां सुजान। नहीं पूछता है कोई तुम व्रती वीर या दानी हो, सभी पूछते मात्र यही तुम किस कुल के अभिमानी हो। मगर मनुज क्या करे, जन्म लेना तो उसके हाथ नहीं, चुनना जाति और कुल के बस की तो बात नहीं। मैं कहता हूँ अगर विधाता नर को मुट्ठी में भरकर कहीं छींट दे ब्रह्मलोक से नीचे भूमंडल पर, तो भी विविध जातियों में ही मनुज यहाँ आ सकता है, नीचे है। क्यारियाँ बनी तो बीज कहाँ जा सकता है। कौन जन्म लेता है किस कुल में, आकस्मिक ही है यह बात। छोटे कुल पर किंतु यहाँ होते तब भी कितने आघात। हाय जाति छोटी है फिर सभी हमारे गुण छोटे, जाति बड़ी है तो बड़े बने, वह रहे लाख चाहे खोटे। गुरु के लिए कर्ण चिंतन में था जब मग्न अचल बैठा, तभी एक विष कीट कहीं से आसन के नीचे बैठा। वज्र दृष्ट वह लगा कर्ण को उरु से कुतर कुतर खाने और बनाकर छिद्र मांस में मंद मंद भीतर जाने। कर्ण विकल हो उठा, दुष्ट भौरे पर हाथ धरे कैसे, बिना हिलाए अंग कीट को किस तरह पकड़े कैसे। वह भीतर उस धसे कीट के हाथ न जा सकता था, बिना उठाए पाँव शत्रु को कर्ण नहीं पा सकता था। किंतु पाँव के हिलते ही गुरुवर की नींद उचट जाती, सहम गई यह सोच कर्ण की भक्तिपूर्ण विह्वल छाती। सोचा उसने, अतः कीट यह पिए रक्त पीने दूँगा, गुरु की कच्ची नींद तोड़ने का पर पाप नहीं लूँगा। बैठा रहा अचल आसन से कर्ण बहुत कुछ मन माँ को मारे, आह निकाले बिना शिलासी सहनशीलता को धारे। किंतु लहू की गर्म धार जो सहसा आन लगी तन में, परशुराम जग पड़े। परशुराम जग पड़े रक्त को देख हुए विस्मित मन में। कर्ण झपट कर उठा इंगितों से गुरु से आज्ञा लेकर बाहर किया कीट को उसने क्षत में से उंगली देकर। परशुराम बोले, शिव शिव तूने यह की मूर्खता बड़ी, सहता रहा अचल सहता रहा अचल जाने कब से ऐसी वेदना कड़ी। तनिक लजा कर कहा कर्ण ने, नहीं अधिक पीड़ा मुझको महाराज, क्या कर सकता है यह छोटा कीड़ा मुझको। मैंने सोचा हिला डुला तो वृथा आप जग जाएँगे, क्षण भर को विश्राम मिला जो नाहक उसे गंवाएँगे। निश्चल बैठा रहा सोच यह कीट स्वयं उड़ जाएगा, छोटा सा यह जीव मुझे कितनी पीड़ा पहुंचाएगा, पर यह तो भीतर ही धंसता गया। मुझे हैरान किया, लज्जित हूँ, इसलिए सब कुछ स्वयं आपने देख लिया। परशुराम गंभीर हो गए, सोच न जाने क्या मन में, फिर सहसा क्रोधाग्नि भयानक भभक उठी उनके तन में। दांत पीस कर आँखें तरेर कर बोले, कौन छली है तू, ब्राह्मण है या और किसी अभिजन का पुत्र बलि है तू। सहनशीलता को अपनाकर ब्राह्मण कभी न जीता है, किसी लक्ष्य के लिए नहीं अपमान हलाहल पीता है। यह सकता है जो कठिन वेदना ओह
सर पढ़िए हमको सुन कर आपका कविता सुनने के लिए।
सह सकता है जो कठिन वेदना पी सकता अपमान वही, बुद्धि चलाती जिसे तेज कर तेज का कर सकता बलिदान वही, तेज पुंज ब्राह्मण तिल तिल कर जले नहीं यह हो सकता। किसी दशा में भी स्वभाव अपना वह कैसे खो सकता। कसक भोगता हुआ विप्र निश्चल कैसे रह सकता है। इस प्रकार की चुभन वेदना क्षत्रिय ही सह सकता है। तू अवश्य क्षत्रिय है पापी, बता न तो फल पाएगा। परशुराम के कठिन शाप से अभी भस्म हो जाएगा। क्षमा क्षमा हे देव दया मैं गिरा कर्ण गुरु के पद पर, मुख विवर्ण हो गया, अंग अंग कांपने लगे भय से थर थर। सूत पुत्र हूँ मैं शूद्र कर्ण, करुणा का अभिलाषी हूँ, जो भी हूँ पर देव आपका अनुचर अंतेवासी हूँ, अनुचर अंतेवासी हूँ। छली नहीं मैं हाय किंतु छल का ही यह हुआ काम काम हुआ। आया था विद्या संचय को किंतु व्यर्थ बदनाम हुआ। बड़ा लोभ था बनू शिष्य के मैं कार्तवीर्य का जेता का, तपोदीप्त शूरमा विश्व के नूतन धर्म प्रणेता का। पर शंका थी मुझे सत्य का अगर पता पा जाएँगे, महाराज मुझ सूत पुत्र को कभी कुछ न सिखाएँगे। बता सका मैं नहीं इसी से प्रभो, जाति अपनी छोटी, करें देव विश्वास भावना न थी ऐसी कोई खोटी। पर इतने से भी लज्जा में हाय गड़ा सा जाता हूँ, मारे बिना हृदय के अपने आप मरा सा जाता हूँ। छल से पाना मान जगत में किल विश्व है मल ही तो है, ऊँचा बना आपके आगे सचमुच यह छल ही तो है। पता था सम्मान आज तक दानी व्रती बलि होकर, अब जाऊँगा कहाँ स्वयं गुरु के सामने छली होकर। करे भस्म मुझे देव सम्मुख है नत मस्तक नत मेरा, एक कसक रह गई नहीं जी पूरा जीवन का व्रत मेरा। गुरु की कृपा शाप से जलकर अभी भस्म हो जाऊँगा, पर मदांध अर्जुन मस्तक अर्जुन का मस्तक देव कहाँ मैं पाऊँगा। यह तृष्णा यह विजय कामना मुझे छोड़ क्या पाएगी प्रभु, अतृप्त वासना मरे पर भी मुझे को भरमाएगी। दुर्योधन की हार देवता कैसे सहन करूँगा मैं, अभय देख कर अर्जुन को मरकर भी रोज मरूँगा मैं, मरकर भी रोज मरूँगा मैं। परशुराम का शिष्य कर्ण पर जीवन दान न मांगेगा, बड़ी शांति के साथ साथ चरण को चरण को पकड़कर प्राण निज त्यागेगा। प्रस्तुत हूँ दे शाप अगर अंतिम सुख से यह पाने दे, इन्हीं पद्म इन्हीं पाद पद्मों के ऊपर मुझको प्राण गंवाने दे। लिपट गया गुरु के चरणों से विकल कर्ण इतना कहकर, दो कणिकाएँ गिरी अश्रु की गुरु आँखों से बहकर बोले, हाय कर्ण तू ही प्रतिभट अर्जुन का नामी है, निश्चल सखा धृतराष्ट्रों का विश्व विजय का कामी है। अब समझा किस लिए रात दिन तू वैसा श्रम करता था, मेरे शब्द शब्द को मन में क्यों सीपी सा धरता था। देखे अगणित शिष्य द्रोण को भी कर्तव्य कुछ सिखलाया, पर तुझ सा जिज्ञासु आज तक मैंने ना पाया।
हो गया।
तूने जीत लिया था मुझको निज पवित्रता के बल से, क्या पता था लूटने आया है मुझको छल से। किसी और पर नहीं किया वैसा स्नेह मैं करता था, सोने पर भी धनुर्वेद का ज्ञान कान में भरता था। नहीं किया कार्पण्य दिया जो कुछ मेरे पास रतन, तुझ में निज को सौंप शांत हो, अभी अभी प्रमुदित था मन। पापी बोल अभी तू, अभी भी मुख से तू न सूत रथ चालक है, परशुराम का शिष्य विक्रमी विप्रवंश का बालक है। सूत वंश में मिला सूर्य सा कैसा तेज प्रबल तुझको, किसने लाकर दिए यहाँ से कवच और कुंडल तुझको। सूत सा रख, सुत सा रखा जिसे उसको कैसे ठोकर हूँ माँ मारूं मैं। जलते हुए क्रोध की ज्वाला लेकिन कहाँ उतारूं मैं। पद पर बोला कर्ण दिया था जिसको आँखों का पानी, करना होगा ग्रहण उसी को अनल आज हे गुरु ज्ञानी। बरसाइए अनल आँखों से सिर पर उसे संभालूँगा, दंड भोग जलकर मनुष्यतमा छल का पाप छुड़ा लूँगा। परशुराम ने कहा, कर्ण तू वेद नहीं, तू वेद नहीं मुझको ऐसे, तुझे पता क्या सता रहा मुझको असमंजस कैसे। पर तूने छल किया दंड उसका अवश्य ही पाएगा, परशुराम का क्रोध भयानक निष्फल कभी न जाएगा। मान लिया था पुत्र इसी से देता हूँ प्राणदान देता हूँ, अब अपनी विद्या का अंतिम चरम तेज हर लेता हूँ। सिखलाया ब्रह्मास्त्र तुझे जो काम नहीं वह आएगा, है यह मेरा शाप समय पर तू उसे भूल जाएगा। तो कुल मिला के ये दिनकर जी की चर्चित कविता रामधारी सिंह रश्मि रथी थी। और अभी जो प्रसंग हमने पढ़ा वो कर्ण और परशुराम का वह गुरु शिष्य का संवाद था। तो अब इसमें कुछ ज़्यादा समझाने की ज़रूरत मुझे लगती नहीं है, लेकिन जब इस काव्य का जब हम अंतिम क्षण करेंगे तब इसकी व्याख्या मैं आपके सामने करूँगा। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, मुझे इजाज़त दे दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
सर आप तो हिला देते हैं। हम्म?